हेलो दोस्तों, welcome back to our channel learn for job. Friends, हमारे भारत की कई प्रसिद्ध हस्तियां हैं, जैसे राजनेताओं से लेकर संतों, संगीतकारों से लेकर समाज सुधारकों और स्वतंत्रता सेनानियों तक, जिन्हें उनके उपनामों से प्यार से संबोधित किया जाता है। आपको हम बता दूं, ये निकनेम यानी उपनाम आमतौर पर उन्हें विभिन्न पहलुओं में उनके योगदान के कारण नेताओं या जनता द्वारा दिए जाते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम भारत के प्रसिद्ध व्यक्तित्व के उपनामों के बारे में जानेंगे कि उन्हें ये नाम किसके द्वारा और क्यों दिया गया था। और दोस्तों, ये वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है, इसलिए आप स्पीड को अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिएगा। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको मैं बता दूं, मेरी वीडियो से जुड़ी अपडेट्स के लिए आप मेरे सोशल मीडिया हैंडल को ज्वाइन एंड फॉलो कर सकते हैं। सो बिना किसी डिले के वीडियो स्टार्ट करते हैं। खान अब्दुल गफ्फार खान, जो एक पश्तून स्वतंत्र कार्यकर्ता थे, इन्होंने भारत में British शासन को समाप्त करने के लिए कार्य किया था और भारत में इनके करीबी सहयोगी अमीर चंद बुमवाल द्वारा उन्हें सरहदी गांधी, जिसे इंग्लिश में फ्रंटियर गांधी कहा जाता है, ये उपनाम दिया गया था। और इसके अलावा इन्हें बादशाह खान नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों, ये पहले नॉन इंडियन पर्सन थे जिन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। महात्मा गांधी के उपनाम राष्ट्रपिता, बापू, महात्मा और साबरमती के संत हैं। सबसे पहले नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता कहे थे और बाद में स्वतंत्र भारत की संसद ने आधिकारिक तौर पर गांधी जी को राष्ट्रपिता के रूप में मान्यता दी थी। वहीं दोस्तों, मोहनदास करमचंद गांधी को महात्मा की सबसे पहले उपाधि रविंद्रनाथ टैगोर ने दी थी। चक्रवर्ती राजगोपालाचारी, जिन्हें राजा जी या सी आर के नाम से भी जाना जाता है, ये एक भारतीय राजनीतिज्ञ, स्वतंत्रता कार्यकर्ता और भारत के अंतिम गवर्नर जनरल थे। और दोस्तों, इनके उपनाम के अलावा महात्मा गांधी ने उन्हें विवेक रक्षक का नाम दिया था। दोस्तों, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम की नींव रखने वाले दादा भाई नौरोजी को भारत का ग्रैंड ओल्ड मैन कहा जाता है। नेक्स्ट दोस्तों, वाल्मीकि, जिन्होंने भगवान ब्रह्मा के आशीर्वाद से संपूर्ण रामायण की रचना की, उन्हें आदि कवि, लाल बैग या बाला शाह के रूप में भी जाना जाता है। इसके अलावा इन्हें संस्कृत साहित्य में अग्रदूत कवि के रूप में भी जाना जाता है। दयानंद सरस्वती एक भारतीय दार्शनिक और आर्य समाज के संस्थापक थे, जो वैदिक धर्म का सुधार आंदोलन शुरू किए थे और उन्होंने अपने उपदेश और ज्ञान के कारण भारत के मार्टिन लूथर के रूप में उपनाम प्राप्त किया। दोस्तों, रविन्द्रनाथ टैगोर के उपनाम विश्व कवि, कवि गुरु और गुरुदेव है। 1915 में British किंग जॉर्ज फिफ्थ द्वारा रविन्द्रनाथ टैगोर को नाइटहुड से सम्मानित किया गया था। आपको हम बता दूं, जिस व्यक्ति को नाइटहुड का टाइटल दिया जाता है वह अपने नाम के आगे सर लगा सकते हैं। फिर 1919 में जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद इन्होंने अपने नाइटहुड को त्याग दिया। और आपकी जानकारी के लिए बता दूं, इन्होंने दो देशों के राष्ट्रगान को लिखा है, एक तो भारत का जनगणमन और बांग्लादेश का आमार सोनार बांग्ला।
लॉर्ड बुद्ध को दोस्तों सिद्धार्थ गौतम, एक प्रबुद्ध और द लाइट ऑफ एशिया के उपनाम से जाना जाता है। इसके अलावा इन्हें अन्य नामों और उपाधियों से भी जाना जाता है, जैसे कि शाक्य मुनि, जिसका मतलब होता है शाक्यों का ऋषि। नेक्स्ट दोस्तों, कालिदास को भारतीय साहित्य के इतिहास में प्रमुखता और स्थान के कारण भारत के शेक्सपियर के रूप में प्रतिष्ठित किया जाता है। जैसे शेक्सपियर को अंग्रेजी साहित्य में जो स्थान प्राप्त है, वही स्थान संस्कृत साहित्य में कालिदास जी को भी प्राप्त है। नागार्जुन का निकनेम भारत का आइंस्टीन है। इन्हें भारत का आइंस्टीन क्यों कहा जाता है, आपको मैं इसके पीछे का रीजन बता देती हूँ। थियरी ऑफ रिलेटिविटी यानी सापेक्षता के सिद्धांत पर उनके फिलोसफीज के कारण इन्हें आइंस्टीन का टाइटल दिया गया। मदर मेरी टेरेसा संत थी और इन्होंने गरीबों के लिए बहुत ही ज्यादा काम किया, इसलिए इन्हें सेंट ऑफ द गटर्स कहा जाता है। भारत के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू को बच्चों से काफी लगाव था और इस कारण बच्चे उन्हें चाचा कहकर पुकारते थे। और इसके अलावा इनका उपनाम पंडित था, क्योंकि उनके पिता मोतीलाल नेहरू कश्मीरी पंडित समुदाय के थे, इसलिए इन्हें पंडित नेहरू के रूप में भी जाना जाता है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि इनका जन्म दिवस कब और किस रूप में मनाया जाता है। भारत के तीसरे प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री को द मैन ऑफ पीस यानी शांति दूत कहा जाता है। शास्त्री जी ने द मैन ऑफ पीस का उपनाम इसलिए अर्जित किया क्योंकि उन्होंने हमेशा आक्रामकता के बजाय शांति के मार्ग को प्राथमिकता दी। और आपको जब मैं भारत रत्न की वीडियो की लिस्ट बताई थी तो उसमें बताया था कि 1966 में मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित किए जाने वाले पहले व्यक्ति थे। भारत के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को देश रत्न और गांधी जी के द्वारा अजात शत्रु कहा गया। अजात शत्रु का मतलब दोस्तों जिसका कोई शत्रु नहीं था। भारत के बर्डमैन उपनाम से मशहूर सलीम अली पूरे भारत में व्यवस्थित पक्षी सर्वेक्षण करने वाले पहले भारतीय थे, जिन्होंने भारत में पक्षी विज्ञान को लोकप्रिय बनाया था। इनके नाम से जम्मू और कश्मीर में सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान, बिहार में बरेला झील सलीम अली बर्ड सेंचुरी और गोवा में सलीम अली बर्ड सेंचुरी है। राम मोहन राय को राजा, आधुनिक भारत के निर्माता और भारतीय पुनर्जागरण के जनक के रूप में जाना जाता है। दोस्तों, इन्हें मुगल सम्राट अकबर द्वितीय द्वारा राजा की उपाधि दी गई थी। अगर आपको नहीं पता है राम मोहन राय कौन थे तो आपको मैं बता दूं, इन्होंने सती प्रथा और जाति प्रथा के उन्मूलन के लिए अभियान चलाया और महिलाओं के लिए संपत्ति के अधिकार की मांग की थी। सुभाष चंद्र बोस को दोस्तों 1942 में आजाद हिंद फौज के भारतीय सैनिकों द्वारा जर्मनी में नेताजी का उपनाम दिया गया था और इसके अलावा महात्मा गांधी और सुभाष चंद्र बोस की विचारधारा में अंतर के बावजूद राष्ट्रपिता महात्मा गांधी द्वारा पैट्रियट ऑफ पैट्रियट यानी देशभक्तों का देशभक्त ये उपनाम दिया गया था। भारत के पहले उप प्रधानमंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल को दोस्तों आयरन मैन ऑफ इंडिया यानी भारत का लौह पुरुष और भारत का बिस्मार्क कहा जाता है, क्योंकि उन्होंने लगभग हर रियासत को भारत में मिलाने के लिए राजी किया था। और आपकी जानकारी के लिए बता दूं, 31 अक्टूबर यानी इनके जन्मदिन को राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाया जाता है। भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री इंदिरा प्रियदर्शनी गांधी को आयरन लेडी ऑफ इंडिया के उपनाम से जाना जाता है। पीटी उषा को दोस्तों पयोली एक्सप्रेस, उड़न परी और गोल्डन गर्ल उपनाम दिया गया था। आपको बता दें कि लॉस एंजल्स ओलंपिक उन्नीस सौ चौरासी में ओलंपिक फाइनल में प्रवेश करने वाली ये पहली भारतीय महिला खिलाड़ी थी। और हिमा दास को दोस्तों ढींग एक्सप्रेस के नाम से जाना जाता है। प्रधानमंत्री चंद्रशेखर सिंह को निहित स्वार्थों के खिलाफ लड़ाई में उनके दृढ़ विश्वास और साहस के लिए एक युवा तुर्क के रूप में जाना जाता है। सौरव गांगुली को दादा, कलकत्ता के राजकुमार, महाराज, ऑफ साइड के भगवान के उपनाम से जाना जाता है। आपको पता होगा बंगाली में बड़े भाई को दादा कहा जाता है। सैयद ब्रदर्स या सैयद बंधु, इन्हें भारतीय इतिहास के किंग मेकर इस उपनाम से जाना जाता है। आपको मैं बता दूं, सैयद बंधुओं का उल्लेख सैयद अब्दुल्ला खान और सैयद हुसैन अली खान बरहा से है, जो 18वीं शताब्दी की शुरुआत में मुगल साम्राज्य में शक्तिशाली थे। आंध्र राज्य के पहले मुख्यमंत्री तांगतुरी प्रकाशम पंतुलु को आंध्र केसरी यानी आंध्र के शेर के रूप में जाना जाता है। आपको मैं बता दूं, इन्हें आंध्र केसरी के उपनाम से क्यों जाना जाता है। दोस्तों, जब साइमन कमीशन ने मद्रास का दौरा किया, साइमन कमीशन वापस जाओ का नारा दिया था, तो अंग्रेजी सैनिकों ने टी प्रकाशम के नेतृत्व में प्रदर्शनकारियों को चेतावनी दी और कहा कि अगर वे आगे बढ़ेंगे तो गोली मार दी जाएगी। ऐसी चेतावनी और धमकी के बावजूद भी दोस्तों टी प्रकाशम आगे बढ़ गए, जो कि British सैनिकों को एकदम चौंका दिया था। तो इस घटना के बाद उन्हें सम्मानपूर्वक रूप से आंध्र केसरी के रूप में जाना जाता है। भारत के सबसे प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानियों में से एक लाला लाजपत राय का निकनेम पंजाब केसरी और पंजाब का शेर है। तो वहीं बिहार के पहले मुख्यमंत्री श्री कृष्ण सिन्हा को बिहार केसरी के उपनाम से जाना जाता है। दोस्तों, जम्मू एंड कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री शेख अब्दुल्ला का उपनाम शेर ए कश्मीर यानी कश्मीर के शेर के रूप में संदर्भित किया गया। उड़ीसा राज्य के दो बार मुख्यमंत्री रहे बीजू पटनायक का उपनाम शेर ए उत्कल है। सम्राट जैन उल अब्दीन को कश्मीर का अकबर के रूप में जाना जाता था, क्योंकि दोस्तों वह कश्मीर के सबसे महान शासकों में से एक थे। सी एन अन्नादुराई जो मद्रास राज्य के अंतिम मुख्यमंत्री रहे थे, उनका उपनाम अन्ना है। जगजीवन राम जिन्हें बाबूजी के नाम से जाना जाता है, ये एक डिफेंस मिनिस्टर और भारत के चौथे डिप्टी प्राइम मिनिस्टर रहे थे। जयप्रकाश नारायण का उपनाम जेपी और लोकनायक है। आपको बता दें कि इन्होंने इंदिरा गांधी द्वारा आपातकाल के खिलाफ आवाज उठाई थी और आपातकाल को समाप्त करने में इनका महत्वपूर्ण योगदान था। माधव सदाशिव गोलवलकर जो आरएसएस से थे, इनका उपनाम गुरुजी है। दोस्तों, बीएचयू में तीन साल तक जूलॉजी पढ़ाए थे और वहाँ के स्टूडेंट्स इन्हें इनके दाढ़ी और लंबे बालों के कारण गुरुजी कहा करते थे। चौधरी देवीलाल का उपनाम ताऊ और जननायक है। आपको मैं बता दूं, ये भारत के छठवें उप प्रधानमंत्री और हरियाणा के मुख्यमंत्री के रूप में कार्य किए। किसानों और ग्रामीण लोगों के बीच उनकी लोकप्रियता ने उन्हें इन्हें ताऊ की उपाधि दी। दोस्तों, भारत पाकिस्तान युद्ध उन्नीस सौ सैंतालीस और 1948 के दौरान जोजिला की लड़ाई के बाद लेफ्टिनेंट कर्नल राजेंद्र सिंह को स्पैरो का नाम मिला था। बाल गंगाधर तिलक का उपनाम लोकमान्य है, जिसका अर्थ है लोगों द्वारा स्वीकार किए गए उनके नेता के रूप में। दोस्तों, ये भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के पहले नेता थे और महात्मा गांधी जी द्वारा इन्हें आधुनिक भारत का निर्माता कहा गया। और वहीं दोस्तों, British औपनिवेशिक अधिकारियों ने इन्हें भारतीय अशांति का जनक कहा था। शेख मुजीबुर रहमान दोस्तों, ये बांग्लादेश के पहले राष्ट्रपति और बाद में बांग्लादेश के प्रधानमंत्री के रूप में भी कार्य किए हैं। इसलिए बांग्लादेश के लोगों द्वारा बंगबंधु के शीर्षक के नाम से लोकप्रिय हैं और इसके अलावा बांग्लादेश में राष्ट्रपिता भी कहा जाता है। दोस्तों, चार्ल्स फ्रेर एंड्रयूज इंग्लैंड के एक चर्च के पादरी थे, जिनकी पहचान भारत की स्वतंत्रता के कारण रविंद्रनाथ टैगोर और महात्मा गांधी जी के साथ हुई थी और वे उनके करीबी दोस्त बन गए। तो भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में उनके योगदान के लिए दिल्ली के सेंट स्टीफन कॉलेज में गांधी जी और उनके छात्रों ने उनका नाम दीन बंधु या फ्रेंड ऑफ द पुअर रखा था। वहीं दोस्तों, चितरंजन दास को देशबंधु यानी कि राष्ट्र के मित्र के रूप में संदर्भित किया जाता है। ये भारतीय स्वतंत्रता सेनानी और भारत में British कब्जे के दौरान बंगाल में स्वराज यानी स्वतंत्रता पार्टी के संस्थापक नेता थे। जतीन्द्र मोहन सेन गुप्ता को भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में उनकी लोकप्रियता और योगदान के कारण उन्हें बंगाल के लोगों द्वारा सम्मानपूर्वक देशप्रिय या देशप्रिया के रूप में याद किया जाता है। तो दोस्तों, आप इन सभी उपनामों में कंफ्यूज मत होइएगा, बागा बंधु, देशबंधु, दीन बंधु और देशप्रिय में। नेक्स्ट दोस्तों, रविशंकर महाराज का उपनाम गुजरात का जनक है। लॉर्ड रिपन को father of the local self government यानी स्थानीय स्वशासन के पिता के रूप में जाना जाता है। आपको बता दें कि लॉर्ड रिपन ने ही 1882 में स्थानीय स्वशासन की शुरुआत करके भारतीयों को स्वतंत्रता के लिए उकसाया था। धुंडी राज गोविंद फाल्के, जिन्हें दादा साहब फाल्के के नाम से जाना जाता है, इनका nickname father of the Indian cinema यानी कि भारतीय सिनेमा का जनक है।
और दोस्तों, इनकी पहली फिल्म राजा हरिश्चंद्र 1913 में बनी पहली भारतीय फिल्म थी और अब इसे भारत की पहली फुल लेंथ फीचर फिल्म के रूप में जाना जाता है। तुषार कांति घोष, जिनका देश की फ्री प्रेस में उनके योगदान के लिए भारतीय पत्रकारिता के ग्रैंड ओल्ड मैन और the dean of Indian journalism इस उपनाम से भी इन्हें जाना जाता है। बीसवीं शताब्दी के सबसे बड़े कन्नड़ कवि कुपल्ली वेंकटप्पा पुटप्पा, इनका उपनाम कुवेंपु है। दोस्तों, पंडित मदन मोहन मालवीय, इन्हें महामना और प्रिंस ऑफ बेगर्स के उपनाम से भी जाना जाता है। आपको बता दें कि इन्हें महामना की उपाधि रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा दी गई थी। इसके अलावा इन्हें महात्मा गांधी द्वारा प्रातः स्मरणीय और देवता पुरुष कहा गया था। इन्होंने बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना में भी योगदान दिया था। आपकी जानकारी के लिए बता दूं दोस्तों, मालवीय प्रोजेक्ट के लिए ये खुद धन जुटाते थे और अन्य राजाओं और शासकों के पास जाकर लगभग एक करोड़ चौंतीस लाख रुपए एकत्र किए थे। इस कारण इन्हें प्रिंस ऑफ बेगर्स यानी भिखारियों के राजकुमार की उपाधि मिली थी। इसके अलावा इन्हें धर्मात्मा और कर्मयोगिन के रूप में भी जाना जाता है। नेक्स्ट दोस्तों, समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा जाता है और टीपू सुल्तान को टाइगर ऑफ मैसूर कहा जाता है। आपको मैं बता दूं इन्हें टाइगर ऑफ मैसूर क्यों कहते हैं। तो दोस्तों, ऐसा कहा जाता है कि टीपू सुल्तान एक बार अपने फ्रांसीसी दोस्त के साथ जंगल में शिकार कर रहे थे और वहां एक बाघ के आमने सामने ये आ गए। तो सबसे पहले बाघ ने फ्रांसीसी सैनिक पर हमला किया और उसे मार डाला था। उस समय टीपू सुल्तान की बंदूक ने काम नहीं किया और जब बाघ उनके ऊपर कूदा तो, तो उनकी बंदूक जमीन पर गिर गई थी। तो इन्होंने इसे उठाया और उससे बाघ को मार डाला था। तो इसी कारण से दोस्तों इन्हें टाइगर ऑफ मैसूर का नाम मिला था। अमीर खुसरो का निकनेम वॉइस ऑफ इंडिया यानी भारत का आवाज या पैरट ऑफ इंडिया कहा जाता है। दोस्तों, इनका असली नाम अबुल हसन यामीन उद दीन खुसरो है, जो भारत के एक सूफी गायक, कवि और विद्वान थे और इन्हें उर्दू साहित्य का पिता भी कहा जाता है। पांचवें मुगल सम्राट शाहजहां को प्रिंस ऑफ बिल्डर्स कहा जाता है, क्योंकि शाहजहां के समय में मुगल वास्तुकला काफी प्रसिद्ध हो गया था और इन्होंने प्रसिद्ध ताजमहल सहित कई प्रसिद्ध आर्किटेक्चरल बिल्डिंग्स का निर्माण करवाया था। मोहम्मद बिन तुगलक, जो 1325 से 1351 तक दिल्ली के सुल्तान थे, उन्हें प्रिंस ऑफ मनियर्स के रूप में भी जाना जाता है, क्योंकि दोस्तों उन्होंने कई मुद्रा का प्रयोग किया था, जैसे कि टोकन मुद्रा की शुरुआत, एक्सचेंज यानी विनिमय और संचलन को सुविधाजनक बनाने के उद्देश्य से कई प्रकार के सिक्के जारी किए थे। मोहम्मद अली जिन्ना का उपनाम कायदे ए आजम और बाबा ए कौम है। आपको बता दें कि मोहम्मद अली जिन्ना ने 1913 से अखिल भारतीय मुस्लिम लीग के नेता के रूप में कार्य किया था और जब भारत और पाकिस्तान अलग हुआ था तब ये पाकिस्तान के पहले गवर्नर जनरल थे। पुरुषोत्तम दास टंडन को दोस्तों राज ऋषि के रूप में जाना जाता है। इन्हें भारत के विभाजन के विरोध के लिए और हिंदी को भारत की राजभाषा का दर्जा प्राप्त करने के प्रयासों के लिए याद किया जाता है और इन्हें लोकप्रिय रूप से दोस्तों यूपी गांधी के रूप में भी जाना जाता था। बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय, जो एक बंगाली लेखक, कवि और पत्रकार थे, इनका उपनाम साहित्य सम्राट है। और आपको मैं बता दूं भारत का राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम इनके उपन्यास आनंद मठ से लिया गया था। दोस्तों, भगत सिंह को इनके अंतिम बलिदान के लिए भारत के लोगों द्वारा उनको शहीद ए आजम या शहीद का दर्जा दिया गया। सरोजनी नायडू को महात्मा गांधी द्वारा नाइटिंगेल ऑफ इंडिया और रविन्द्रनाथ टैगोर ने भारत कोकिला कहा था। लता मंगेशकर का उपनाम नाइटिंगेल ऑफ बॉलीवुड और स्वर कोकिला के रूप में संबोधित किया गया। इन्हें पंडित भीमसेन जोशी ने गान सरस्वती की उपाधि दी और गुलजार ने उन्हें मल्लिका ए तरन्नुम की उपाधि दी थी। नेक्स्ट दोस्तों, कपिल देव को हरियाणा हरिकेन, सचिन तेंदुलकर को मास्टर ब्लास्टर, मिल्खा सिंह को फ्लाइंग सिख और लास्ट ध्यानचंद को मैजिशियन ऑफ हॉकी उपनाम से जाना जाता है। दोस्तों, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए मिसाइल मैन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है। तो दोस्तों, इस वीडियो को मैं यहीं पर समाप्त करते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको इस वीडियो में बहुत सी यूजफुल जानकारियाँ प्राप्त हुई होंगी, क्योंकि फ्रेंड्स मैंने अपनी तरफ से इस वीडियो से रिलेटेड जितनी भी महत्वपूर्ण जानकारी थी आप तक पहुंचाई है। अब आप इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा और आपसे मैंने जो क्वेश्चन पूछा है उसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना ना भूलिएगा। फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।